आशा करता हूँ दोस्तों आप सब ठीक हो। आज हम बात करेंगे तीस की उम्र के बाद किन किन चीज़ों का आहार में सेवन हमें कम करना चाहिए उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपका खान पान ही आपको सेहतमंद या बीमार बनाता है। तीस की उम्र के बाद आपके शरीर में कई तरह के परिवर्तन आने शुरू हो जाते हैं, इसीलिए इस उम्र में आपको अपने खाने पीने पर विशेष ध्यान देना चाहिए। अगर आप सही आहार खाते हैं और कुछ परहेज करते हैं तो आपके हृदय, किडनी, लीवर, मस्तिष्क, हड्डियाँ और मांसपेशियाँ आदि अंग लंबे समय तक स्वस्थ रहेंगे। आजकल कम उम्र में ही बहुत सारे युवा मोटापा, heart attack, diabetes, high blood pressure, cancer आदि का शिकार हो जाते हैं। इनमें से ज़्यादातर बीमारियों का कारण आपका गलत खान पान या खराब जीवन शैली है। तो हम जानते हैं वो कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें तीस की उम्र के बाद हमें कम करना चाहिए। चीनी और मीठी चीज़ें। तीस की उम्र के बाद आपको चीनी का सेवन बहुत कम कर देना चाहिए। मिठाइयाँ, चॉकलेट्स, कोल्ड ड्रिंक्स, डोनेट्स, चाय आदि में चीनी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। मीठी चीज़ें आपके शरीर में कैलोरी की मात्रा बढ़ा देती है। इससे लंबे समय में आपको डायबिटीज़ और कैंसर का खतरा हो सकता है। इसके अलावा इससे मोटापा और हड्डियाँ कमज़ोर होने का भी खतरा रहता है। चाय कॉफ़ी कम कर दे। अक्सर इस उम्र में आते आते लोगों को चाय कॉफ़ी की लत लग जाती है। चाय और कॉफ़ी में कैफीन होता है। लंबे समय तक पीने से आपको इसकी लत लग जाती है और आपके सेहत पर इसका बुरा असर होता है। दूध वाली चाय आपके लिए सेहतमंद नहीं होती। इसकी जगह आप चाहे तो ग्रीन टी या लेमन टी पी सकते हैं। ध्यान दो दोस्तों, दो दिन में ज़्यादा से ज़्यादा चाय नहीं पीनी चाहिए। चाय पीने से आपको हाई ब्लड प्रेशर, माइग्रेन, सिर दर्द, अपच, कब्ज आदि हो सकते हैं। बाहर का खाना कम करें। यदि आप बाहर का खाना खाते हो तो आपके सेहत पर उसका बहुत बुरा असर होता है। बाहर का खाना हमें घर के खाने से ज़्यादा टेस्टी लगता है, मगर सच्चाई ये है कि बाहर मिलने वाले फास्ट फूड्स, जंक फूड्स और रेस्टोरेंट्स में मिलने वाले फूड्स में तेल मसालों और केमिकल युक्त फ्लेवर्स का इस्तेमाल किया जाता है। तीस की उम्र के बाद आपको बाहर की चीज़ें खाने की आदत बेहद कम कर देनी चाहिए। आप घर पर साफ सफाई के साथ बनाया हुआ आहार ही खाएं।
बाहर के खाने में वसा की मात्रा ज़्यादा होती है, जिससे आपको कैंसर और हाई कोलेस्ट्रॉल का खतरा बढ़ सकता है। आटे और मैदे से बनी चीज़ें। तीस की उम्र के बाद आपको मैदे से बने फूड्स का सेवन कम कर देना चाहिए। आज बाज़ार में मिलने वाले ज़्यादातर रेडीमेड फूड्स में मैदे का इस्तेमाल किया होता है, इसलिए इससे बचना थोड़ा मुश्किल है। इसके साथ ही आपको गेहूं के आटे का भी सेवन कम कर देना चाहिए। भारत के ज़्यादातर हिस्सों में गेहूं मुख्य आहार है। घर में रोटी बनाने के लिए आप सिर्फ गेहूं के आटे के बजाय मिक्स आटे का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें दूसरे मोटे अनाज जैसे मक्का, रागी, बाजरा, चना, इसबगोल आदि मिक्स हो। मिक्स आटा खाने से आपको डायबिटीज़ और मोटापे का खतरा कम होता है। इसके साथ ही आपके दिल, लीवर और पाचन तंत्र के लिए बहुत फायदेमंद रहता है। शराब का सेवन बिल्कुल बंद करें। जी हाँ दोस्तों, तीस के बाद उम्र परिवार और करियर के लिहाज से महत्वपूर्ण होती है। इस उम्र में तनाव और चिंता को भुलाने के लिए बहुत से लोग शराब के आदी हो जाते हैं, मगर आपको बता दें कि तीस की उम्र के बाद आपके लीवर और किडनी की क्षमताएं धीरे धीरे घटना शुरू हो जाती है, इसलिए आपको शराब का सेवन बिल्कुल बंद कर देना चाहिए। शराब न सिर्फ आपका लीवर और किडनी खराब करती है, बल्कि मोटापा, डायबिटीज़ और ढेर सारे दूसरे गंभीर रोग भी देती है। मांसाहार कम करना चाहिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन या मांसाहारी है तो आपको तीस की उम्र के बाद मांस खाना थोड़ा कम कर देना चाहिए। मांस एक हैवी फूड है जिसे पचाना आसान नहीं होता है। इसके अलावा रेड मीट और प्रोसेस्ड मीट का सेवन करने से कई लोग रोगों को आमंत्रित कर देते हैं। इसके अलावा आप उम्र में ज़्यादा हो तो प्राकृतिक आहार जैसे फल, सब्जियां, दाल, मोटे अनाज, नट्स आदि का सेवन आपको करना चाहिए। ध्यान दें कि दूध को सेहत के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है, मगर तीस की उम्र के बाद आपको पैकेट बंद दूध और दूध से बने दूसरे आहार जैसे पनीर, योगर्ट, चीज़ आदि का सेवन कम कर देना चाहिए। कैल्शियम की आपूर्ति के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा फल और सब्जियां खाएं। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। धन्यवाद।